नमस्कार दोस्तो वेलकम टू पीके क्लासिस दोस्तो पीके क्लासिस में आज मैं आपके लिए पाउडर मैट लर्जी के बारे में बताने वाला हूँ Powder Metallurgy क्या होती है, कौन-कौन सी Methods होती है, किस काम में आती है इसके वारे में संपून जानकारी आपको मैं इस वीडियो द्वारा दे रहा हूँ तो दोस्तो यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड सेयर करें तो Powder Metallurgy सब्जेक्ट Material Technology Diploma Student पढ़ते हैं, Manufacturing Process या Production Process है जो यह भी पढ़ते हैं तो इन दोनों सब्जेक्ट में आपको Powder Metallurgy है, जो एक पूरी यूनिट बहुत ही important है Powder Metallurgy क्या होती है, सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे Powder Metallurgy तो Introduction Powder Metallurgy का हम देखेंगे Powder Metallurgy यह Process of Making Parts from Metal Powders जब हम कोई भी component, कोई भी part Metal Powders के बनाते हैं तो इसके लिए हम को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले Powder को बनाना पड़ेगा Powder Metallurgy क्या है, यह प्रिक्रिया है जिससे हम Metal Powder से कोई भी component या parts के लिए manufacture करते हैं The Powder Metallurgy was used to replace casting from Metal जो हमारी Powder Metallurgy है, यह हमारी कहां से आई है निकलके यह replace हुई है casting के लिए, casting से जब हम कोई भी Metal की casting होते हैं, तो जिन धात्वों का melting point high होता है, पिगलने का जो बिंदु है वो high होता है तो वहां पे क्या है दिक्कत होती है, कि हम उसको कैसे गलाएं, कैसे melt करें तो इस जगा पे हम किसका उप्योग करते हैं, यह जो new develop की है टेक्नेक, पाउडर मैटलर जी, इससे यह पासिबल होता है, इससे हम आसानी से और economically क्या करते हैं, इस प्रावलम को साट आउट कर सकते हैं, तो दा पाउडर मैटलर जी वाज यूज तो रिप्लेस कास्टिंग फार मैटल बिच अडिफिकल्ट तू मेल्ट दू हाई मैल्टिंग पॉइंट, दा डवलमेंट आप निव टेक्नेक मेड इट पासिवेल तो प्रोडूज पार्ट्स economically and easily in the field of metal process, कोई भी metal process है, manufacturing process है, तो उसमें हम क्या करते हैं, powder metallurgy के parts या component हम फैबरिकेट कर सकते हैं, manufacture कर सकते हैं, जिनका melting point बहुत हाई होता है और जिसकी हमको कास्टिंग में दिक्कत होती है, ओके, तो यह हमारी क्या है, powder metallurgy है, और powder metallurgy क्या है, एक प्रक्रिया है, को भी भी component बनाने की, okay, main step of the process, जो powder metallurgy है, उसमें जो main step involved होते हैं, वो हमारे ये five step हैं, जो की mainly use होते हैं, involved होते हैं, और इसी five step में हमारी जो प्रक्रिया है, powder metallurgy की, वो complete हो जाती है, तो जिसमें first step है, making up metal powder, सबसे पहला काम होता है, कि हमको metal के powder को बनाना, क्योंकि जिससे हम manufacture करने वाले हैं, कोई भी component या part, सबसे पहले तो हमको क्या करना पड़ेगा, उसके powder की आवश्चकता होगी, तो powder making या manufacturing of powder, second point है, जैसे हम powder बना लेते हैं, mixing and blending of powder, इसके बाद हम powder को mixing करेंगे, या blending करेंगे, इसके बाद compacting, third point है, जो इस process का वो है, compacting, fourth centering और final आपका है, finishing operation, ये five step mainly used in powder methodology process, जो भी powder से हम component बनाते हैं, उसको इस step से, step by step हम क्या करेंगे, apply करते जाएंगे, और final हमारा काम complete हो जाएगा, ओके, तो ये main step है, इस process के, method of manufacturing metal powder, अब बात आती है, कि हम method कौन कौन सी method से हैं, जो कि हम powder के लिए बना सकते हैं, powder को metal के बना सकते हैं, method साप manufacturing metal powder, metal powder बनाने की कौन कौन सी प्रिकरिया है, कौन कौन सी बिदी है, तो इसमें हम यहाँ पर कुछ methods हैं, जिसकी बात करेंगे, distinguishing में और थी आपको मैं समझाओं गा के हम मैटल पॉडर है कैसे बनाते हैं इन मैफळ से तो फरस्ट आपके ChrisAPP कर आदे हैं यहें करुसिंघ मैफळस तो जो क्रूसिंघ मैफळस है Cooling method में आपको कैसिंग जो है इसमें आपको डायाइग्राम दायागर्म में हमारी 2 विल्ड सें 2 क्रिसर विल्ड सें, एक week every every बना हुआ है इतुपर में हम जिस पाउडर्स का पाउडर्स में जाना है उसके बड़े बड़े पाइटिकल्स हम इस हूपर में भर देंगे और इसको फीट करेंगे बिटबीन रोलर्स तुद्धा क्रिसिंग मैथर्स यूज़ फार बिटल मटेरियल यह ध्यार रखना है कि जो हमारी क्रिसिंग मैथर्स है इसका उपयोग हम किसके लिए किसका और हूपर का दा मैटल पारट फस्ट इन दा हूपर जो हम जिस मेटल पाइट का हम क्या करना है उसको ने कर देंगे हूपर में फिल कर देंगे ूपर ने पास थू रूटेटिंग को यह नीचे की और दो रोटेटिंग गोमते हुए भील्स के बीच से पास होगा और पास होगा तो क्या होगा ये छोटे-छोटे particles में या powder में हमारा क्या होगा convert होता जाएगा तो भेंदा metal particle passes between rotating wheels converted into powder तो जैसे ये rotating wheels से pass होगा तो हमारा किसमें change हो जाएगा जो बड़े-बड़े course grains थे वड़े-वड़े particles थे वो हमारे किसमें powder और छोटे-छोटे से small particles में change होगे powder के फाम में बदल जाएगे तो ये हमारी first method है क्रिसिंग जो हम battle material के लिए इसका उपयोग करते हैं किसका powder बनाने के लिए तो दोस्तों ये diagram दिया हुआ है बहुती simple diagram मैं मैंने ड्रा किया है जिससे आप smoothly और आसानी से समझ सकें तो नीचे metal powder है एक fix surface पर दो हमारी roll भील से हैं या क्रिसर भील से हैं और एक फूपर है ओके first method ती है कि second है atomization atomization से हम powder कैसे बनाते हैं तो atomization methods होती है this method is mostly used for low melting point metals इसका उपयोग हम वहां पर करते हैं जिन metals का melting point बहुत कम होता है low melting point होता है जैसे की and alloy like कौन-कौन से metals होते हैं and alloy like tin zinc brass lead aluminum etc इस method में हम जिनका melting point बहुत कम होता है जो कम तापमान पर भी गल जाते हैं उन धात्यों का उपयोग करते हैं उन metals का उपयोग करते हैं जिससे की हमारा aluminium हो गया six fifty six sixty के लगवग approximate होता है melting point 10 हो गया zinc हो गया brass हो गया laid हो गया इन सभी का हम atomization के थुरू powder बना सकते हैं तो इसमें in this process the molten metal इसमें क्या है diagram आपको देख रहा है तो डाइग्राम में एक हमारा क्या है molten metal है जो कि हम glass से हम किसमें यह टंड इसमें फिल कर रहे हैं यह हम molten metal को तो क्या कह रहा है इसमें in this process the molten metal is forced by a small orifice यह जो metal है इसको हम फिल करके force करते हैं small orifice से एक हमारा small orifice होता है means hole होता है जैसे कि आपकी orifice टीव होती है इसमें fluid में इसी प्रकार का orifice small होता है जिससे हम molten प्रिगले हुए liquid farm में metals को क्या करते हैं force करते हैं by small orifice and spread by water jet इसके बाद हम side से क्या है जो red color में आपको डाट डाट दिख रहे हैं यह हम क्या है water jet से हम क्या करते है इस ट्राइक करते हैं high velocity high kinetic energy हमारा जो water jet होता है वो इससे टकराता है और इसको क्या है छोटे छोटे particle में अलग कर देता है और जैसे हमारा क्या होता है ठंडा होता है और थंडा होता है तो यह हमारा ठंडा होने पर क्या हो जाता है solidify हो जाता है solid farm में आ जाता है तो इससे हम क्या है से method को जो है powder को manufacture कर सकते हैं और इन धात्यों का aluminium zinc tin lid इत्यादी इन सब के हम metal powder इस परकार बनाते हैं कि जिसमें सबसे पहले molten metals को हम क्या करते हैं tundus में क्या करते हैं फोर्स करते हैं fill कर देते हैं जो एक small orifice होता है hole इसके बाद जब इससे पास होता है तो हम side से क्या है high water jet जो होता है या inner gas या कोई compressed high pressurized air को उससे क्या होते है नीचे आएगा और नीचे आने के बाद क्या होगा थंडा होता है तो यह हमारा क्या होता है silent farm में हो जाता है और यह हमारा silent farm में बनके powder ready हो जाता है तो इस सेकंड मेथड तीक इसकी आटोमाईजेशन जो है पाउडर मैनुफेक्चरिंग की पाउडर बनाने की ओके इसके बाद हम नेस्ट स्टेप की बात करने से पहले आपको एक मेथड हो समझा देते हैं जैसे हम मिलिंग की बात करें तो मिलिंग में क्या होता है यह हमारा स्लेंड होता है जब यह स्लेंडर घूमता है तो यह बाल्स उपर पहुचते हैं फिन नीचे गिरते हैं तो यह आपस में ठकरा के जो जिस मेटल का बनाना है जो कोर्स ग्रेंड बड़ी साइज में थे उसको तोड़के हम छोटा-छोटा पाउडर बना लेते हैं तो उसको हम बोलते उसके बीच से पास कराके रोल मिल से पास कराके हम पाउडर बना सकते हैं तो यह हमारी पाउडर बनाने की मेथड़ थी तो सबसे पहली हमारे एक काम हो गया कि हम पाउडर कैसे बनाते हैं इसके बाद सेकंड स्टेप आता है मिक्सिंग एंड ब्लेंडिंग तो हमारा and mixing of the powder are necessary for uniformity of the product कोई भी हम product बना रहे हैं तो हमारी blending या mixing यह हमारी आवश्चक होती है किसमा powder methodology में the lubricant इसमें हम क्या करते हैं the lubricant are added to the blending of powder before mixing mix करने से पहले हम क्या करते हैं इसको lubricant को मिला के इसको हिला लेते हैं इसको हम क्या कर लेते हैं सेक कर लेते हैं blended करते हैं तो the lubricant minimize the beer तो जो lubricant हम इसमें यूज करते हैं वो हमारा किसको beer को कम कर देता है जिससे हमारा friction है जो powder के बीच में जो छोटे छोटे महीन पाउडर को मिक्स कर सकते हैं जैसे हमको कोई भी पाउडर को मिक्स करने के बाद हम क्या करते हैं बेट फाम में या बाल स्मिल्स की साहता से इसको मिला लेंगे मिक्स कर लेंगे तो मिक्स करने के बाद हमारा हमारा को करेक्ट मात्र में इसकी कंपोजीशन कितनी रखना है जैसे हम allying elements होते हैं मतलब उसमें iron होता है carbon होता है silicon होता है क्रोमी कई सारे elements होते हैं इसी परकार हम mix करके जिस-जिस element को add करना है उस powder को हम mix कर लेंगे पर यह correct composition composition का मतलब होता है मात्रा और इसको हम आपस में क्या करेंगे mix कर लेंगे तो यह हमारा second step पाउडर मैटलोजी क्या complete हो जाएगा, next इस में जो आता है, compact तो जो compacting है, compacting क्या होती है, compacting है, जो compacting is the process of compacted metal powder, जो metal का powder है, उसको compact करने की जो प्रिक्रिया होती है तो इसको हम क्या करते हैं compacting बोलते हैं, तो इस प्रिक्रिया में, metal powder इस वह क्या होता है कि जैसे आपको डाइग्राम में दिखाई दे रहा है कि जो डाइग्राम है उसमें हमारा एक लोवर पार्ट है जिसके अंदर cavity बनी है और हमारी dye है red color की dye है डाई के अंदर cavity बनी है और उपर हमारा अपर पंच है यह हम इसको plunger भी बोल सकते हैं तो यह जो compacting होती है compacting process में हम क्या है compacting is the process of compacted metal powder in a dye by the application of high pressure high pressure यह force की मदद से हम क्या करते हैं metal powder को compact कर लेते हैं compacted कर देते हैं ठीक है means अलग-अलग है जो फैला हुआ है उसको दबा देंगे तो वह आपकी एक tablet type की एक बन जाएगी means आपस में यह particles है जो अलग-अलग बिखरेंगे नहीं फैलेंगे नहीं तो इसको हम compacting बोलते हैं तो compacting करने की जो methods हैं या इसकी जो प्रोसेस हैं pressing होती है, rolling होती है, extrusion होती है और भी कई सारी होती है जिसमें यहाँ पर एक-दो methods के बारे में मैं आपको समझाने वाला हूँ कि methods आप compacting कौन-कौन सी होती है तो जिसमें फर्स्ट है प्रेसिंग, जो प्रेसिंग होती है प्रेसिंग में क्या है इन इस प्रोसेस, the metal powder filled in a bottom of the dye cavity जो की आपको डाइग्राम में दिख रही है इस डाइग में क्या है बाटम बाली जो डाइग है इसमें हमारी केविटी बनी हुई है केविटी का मतलब होता है गड़्डा मीस ऐसा खाली जगा तो डाइग केविटी में हम सबसे पहले क्या करेंगे metal powder को फिल कर देंगे इसके बाद हम क्या करेंगे punch की सहायता से high pressure apply करेंगे vertically इस पे तो ये जो हमारा नीचे वाला dye है जिसमें powder है इसके उपर से अपर punch आएगा तो ये इसको दबा देगा प्रेस कर देगा तो जो अलग-अलग particles है आपके होके एक solid mask बन जाएगा ठीके तो इसमें क्या है the powder is then the powder is then compacted into proper shape size and then ejected from the dye cavity तो जब हमारा ये powder है जो proper shape size में आ जाएगा और एक आपका piece type का बन जाएगा piece बन जाएगा proper shape size में तो इसके बाद हम ejector pin से नीचे वाली से उपर shift करेंगे उपर दबाएगे तो ये हमारा compacted piece से बाहर निकल आएगा और ये हमारी compacting है जो process complete हो जाती है इसके बाद यदि हम second देखें तो second जो है हमारी rolling है rolling से भी हम compacting कर सकते हैं तो इसमें rolling जो process है इसमें हमारी क्या है दो rollers लगे हुए है उपर हूपर है तो इसमें बड़े बड़े particles या grand sorry इसमें जो metals का powder है उस powder को हम metal powder को हूपर में भर देते हैं और हूपर से feet करते हैं जो हमारे दो roller के 20 से pass होता है तो जब ही हमारे roller के 20 से pass होगा तो जो ये जिसमें आपका ये फैलेगा नहीं बिखरेगा नहीं एक प्रापर मेटल की स्ट्रेप है जो आपकी ये मेटल की सीट है वो बन के बाहर रेडियो के बाहर निकल दी जाएगी तो means this method we used for making straps and rods with uniform mechanical property एक समान गुण की हम rods हो गई, straps हो गई metals की ये हम rolling प्रिक्रिया से बनाते हैं जो हमारी compacting में rolling method से हम इस तरह की products को बनाते हैं this method the metal powder is feed between two rollers which compress and bind metal powder particles तो means इस प्रिक्रिया में हम क्या करते हैं कि जो हमारा metal powder है उसको हूपर में से feed करते हैं between two rollers, दोनों rollers के बीच से तो जिससे ये क्या करता है, compress कर देगा इस powder को and bind, bind का मतलब होता है join करना, binding, अपन बोलते है metallic binding होती है तो metallic bounding मतलब एक दूसरे से जो particles है वो bounding चिपके होते हैं break करने के लिए हमको तोड़ना पाता है, तो ये हमारी क्या होगी bind हो जाएगा metal particles एक दूसरे से set हो जाएगे तो ये हमारी second compacting की method है, जो ये हमारी क्या rolling इसके बाद, rolling के बाद जो next step हमारा powder metallurgy में involved होता है, वो होता है sintering तो जो centring है, sintering है, ये हमारी क्या होती है, ये हमारी होती है, कि जो हमने compacting की है, उसकी strength को बढ़ाना, उसको और मजबूत करना, और उसकी bounding को और strong करना, तो हम उसके लिए क्या करते हैं, sintering करते हैं, तो sintering जो है, ये process है, heating compact at high temperature, जो हमारा compacting में हमने piece को compact किया है, एक solid mass बनाया है powder से, इसको हम क्या करेंगे, heat करेंगे, high top मान पर heat करेंगे, लेकिन melting गले भर ना, पिगले ना, उसके पहले तक हम क्या करेंगे, इसको heat करेंगे, तो sintering is the process of heating compact at high temperature, without melting and farming a solid, बिना melting हुए, ये क्या है, रहेगा solid farm में, और एक solid mass है, जो materials का बन जाएगा, तो the sintering increase the strength and bound up compacted parts, तो जो हमने compacting की थी, उसकी strength को और increase करना, और उसकी जो bounding है, उसको और strength बनाने के लिए हम क्या करते हैं, sintering करते हैं, तो इसमें हम, अलग-अलग प्रकार के materials के लिए, अलग-अलग तापमान पे, और अलग-अलग holding time पे, hold करके, क्या की जाती है, sintering की जाती है, जैसे कि हम heat treatment करते हैं, mechanical property को change करने के लिए, तो हम यहाँ पर sintering जो है, वो compacted piece की strength बढ़ा रहे हैं, और उसकी bounding को मजबूत करने के लिए, हम sintering करते हैं, जिसमें metal, जो compacted metal piece होता है, part होता है, उसको high temperature पे, कुछ दिन तक hold करके रखते हैं, और इसके बाद उसको बाहर नकालेंगे, तो यह हमारा क्या है, अच्छा मजबूत है, जो metal powder का वनके component तैयार हो जाता है, इसके बाद आता है final step, जो कि यह finishing, finishing operation, तो यह powder methodology की complete detail है, इस वीडियो में, जो आपकी total unit है, वो इसमें cover हो जाती है, तो finishing is the final operation, which improves the dimensional tolerance, finishing जो होती है, यह हमारा final operation होती है, final प्रक्रिया होती है, अंतिम चरन होता है, जिसमें हम जो हमारा powder methodology से हमने component बनाया है, अब उसको हमको एकदम close, accurate बनाना है, आपने क्या कर लिया, powder methodology से part बना लिया, लेकिन हमको उसको smooth करना है, चिकना चाहिए, और accurate dimensions चाहिए, प्रापर के 10 by 10 का है, 10 by 20 का है, तो accurate चाहिए, तो उसके लिए हमारी अंतिम step involved होती है, finishing, तो finishing is the final operation which improved the dimensional tolerance and physical property and surfaceness, तो उसकी हमारे ये parameters को improve कर लेंगे, तो ये हमारा ready हो जाएगा for selling, तो ये हमारी क्या होती है, powder methodology है, जो ये powder methodology प्रक्रिया होती है, ये हमारी material technology में units है, जिसके अंदर ये पूरा चेप्टर है, ये process में complete हो जाता है, तो thank you and subscribe channel for more information and latest video, thank you very much.